देवी पार्वती और भोले शंकर के प्रेम की अलग ही पराकाश्टा है। और भगवान शिव से जुड़ी कई पौरानिक कताएं हैं जिनमें भुले नाथ और माता पार्वती जी के अलग अलग प्रसंगूं का वर्णन है। माता पार्वती के स्वारूप को देख कर मोहित हो गए। जब माता पार्वती की तपस्या फूरी हो गई तब समुद्र देव ने उनसे विवाह करने की इच्छा जताई। इस सम्मन्द में उन्होंने माता पार्वती के पास विवाह का प्रस्ताव भी रखा। यह सुनकर माता पार्वती ने समुद्र देव से कहा कि वे कैलाशपती भगवान शिव से प्रेम करती हैं और उन्हें अपना पती परमेश्वर्फ मान चुकी हैं। जब समुद्र देव ने यह सुना तो उन्हें कुस्सा आ गया। विभगवान शिव के लिए भला बुरा कहने लगे। उन्होंने क्रोध में आकर कहा कि उस भस्माधारी आदिवासी में ऐसा क्या है जो मुझ में नहीं। मैं सभी मनुष्य की प्यास भुजाता हूँ। मेरा चरित्र दूद की तरह सफेध है। हे पार्वती मेरा विवाह प्रस्ताफ सुईकार कने। माता पार्वती ने जब अपने सामने भुले नात का तिर्सकार होते हुए देखा तो उन्हें सहन नहीं हुआ। उन्हें समुद्र देव के ऊपर क्रोधाया। उन्होंने समुद्र देव को श्राब देते हुए कहा। जिस मीठे पानी पर तुमको घमंड है वह खारा हो जाएगा। खारे पानी की वज़ा से तुम्हारा जल मनुष्य ग्रहन नहीं कर पाएंगे। माता पार्वती के उश्राब के कारण समुद्र का जल खारा हो गया। एक पौरान कता यह भी है कि जब समुद्र मन्थन हुआ था तब मन्थन के प्रभाव से भी समुद्र का जल खारा हो गया था। हम सभी जानते हैं कि समुद्र और महासागरों का पानी खारा होता है। लिकिन बहुत कम लोगों को इसकी वजह पता है। समुद्र का पानी इतना खारा है कि इसे पीने के उपयोग में बिल्कुल नहीं लाया जा सकता। समुद्र में इतना सारा नमक कहां से आया। इसकी कई वैज्यानिक वजह भी है। वीडियोडेस्क अमरुजाला.डाट कॉम डाउनलोड करें अमरुजाला और पाएं खबरें लगातार। अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।